Hello everyone, current affairs की क्लास में आपका स्वागत है। आज हो गई है 18 सितंबर और आज जो kumar Gaurav सर ने करंट अफेयर की क्लास करवाई है उसका हम लोग रिवीजन करेंगे, यानी फुल पत्ती वाली क्लास का रिवीजन करेंगे। इससे क्या होगा, आपका बहुत ज़्यादा समय बचेगा, बहुत जल्दी क्लास हो जाएगी और आपको तैयार नोट्स हमारे telegram channel पे मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। टाइम मैगजीन की द वर्ल्ड बेस्ट कंपनीज 2023 की सूची में टॉप 100 में शामिल एकमात्र भारतीय कंपनी कौन सी है? तो ये टाइम मैगजीन की जो है द वर्ल्ड बेस्ट कंपनीज 2023 की सूची में जो टॉप 100 में जो शामिल हुई है भारतीय कंपनी वो है इन्फोसिस। इन्फोसिस कंपनी है जिसकी रैंक है 64 और इसमें जो इसका आधार लिया जाता है द वर्ल्ड मैगजीन जो ये जो इसमें आधार लेती है वर्ल्ड कंपनीज का, वो है राजस्व और ग्राहक संतुष्टि और कर्मचारी संतुष्टि, इनको देख करके ये जो है रैंक डिसाइड करती है। और इसमें जो टॉप 4 पर है वो है माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल, अल्फ़ाबेट और मेटा, ये चार कंपनियां जो हैं टॉप पर हैं। इन्फोसिस के अभी जो दो ब्रांड एम्बेसडर बनाए हैं, मेल में बनाए गए हैं राफेल नडाल और फीमेल में बनाई गई हैं ईगा स्वियाटेक। और ये कुछ रैंक है जिसमें भारत की रैंक देख लेते हैं। 126वीं रैंक जो है वो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स जो है उसमें है और पीस इंडेक्स में भी भारत की 126वीं रैंक है। भारत की जो है 127वीं रैंक है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में, जो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है उसमें भारत की 127वीं रैंक है। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जो है उसमें भारत की 161वीं रैंक है। लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत की 38वीं रैंक है और ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में भारत, भारत की जो है वो चौथी रैंक है। दूसरा क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय व्यापार विधि आयोग UNCITRAL के दक्षिण एशिया सम्मेलन की मेजबानी किसने की है? तो दक्षिण एशिया सम्मेलन की मेजबानी नई दिल्ली ने करी है। UNCITRAL की फुल फॉर्म है United Nation Commission for International Trade and Law, ये इसकी फुल फॉर्म है। इसकी जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो वियना में है। महान्यायवादी भारत के समय कौन है? तो आर वेंकटरमणी है और मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ है। महान्यायवादी का जो प्रावधान दिया गया है वो आर्टिकल 76 में दिया गया है और इसमें जो पहले फर्स्ट थे जो महान्यायवादी वो एस सी, सी सीतलवाड़ थे और इनकी नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति करता है महान्यायवादी की। और इसमें जो है विशेष क्या है कि जो ये जो है संयुक्त बैठक में भाग तो लेते हैं, लेकिन जब कोई मतदान करना होता है तो ये मतदान नहीं करते हैं। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं सीजेआई के बारे, बारे में। ये जो हमारे फर्स्ट सीजेआई थे वो एच जे कानिया थे। एच जे कानिया हमारे फर्स्ट सीजेआई थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वर्तमान में डी वाई चंद्रचूड़ है और सुप्रीम कोर्ट की स्थापना जब हुई थी तो उस समय जो हमारे चीफ गेस्ट थे वो सुंदरेश मेनन थे।
और ई पास जो ऐप अभी लॉन्च किया है वो सुस्वागतम ऐप है जो कि सुप्रीम कोर्ट ने ही लॉन्च किया है। नेक्स्ट है जो इंडिया 2023 में होस्ट है किस किस का, तो वो इम्पोर्टेंट है, वो देख लेते हैं। इंटरपोल जो नाइन्थ नाइनटीन्थ नंबर का हुआ है वो इसका भी होस्ट भारत 2023 में रहा है। 7 सितंबर, इसकी स्थापना 7 सितंबर 1923 में हुई थी इंटरपोल की, ठीक है। और जो वर्ल्ड कप हुआ है 2023 का, उसमें भी भारत होस्ट रहा है। इसमें जो शुभंकर क्रिप्टोवर्स है और ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान बनाए गए हैं। 2023 का हॉकी वर्ल्ड कप भी यही हुआ है, भारत इसकी मेज़बानी करा है। महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप भी यही हुआ है जिसमें चार गोल्ड भारत ने जीते हैं, नीतू, स्वीटी, निखत, लवलीना। नीतू, स्वीटी, निखत, लवलीना, ये इन लोगों ने ये गोल्ड जीते हैं। एससीओ की मेज़बानी भी भारत ने करी है और जी ट्वेंटी की मेज़बानी भी भारत ने करी है। तीसरा क्वेश्चन है, एशिया कप 2023 की विजेता टीम कौन सी है? एशिया कप 2023 की विजेता टीम भारत रही है और कप्तान थे रोहित शर्मा। होस्ट इसका श्रीलंका और पाकिस्तान था। और फाइनल जो है कहाँ पे हुआ है, तो जब प्रेमदास स्टेडियम कोलंबो में है वहाँ पे इसका फाइनल हुआ था, जिसमें भारत ने श्रीलंका को हराया है और ये जीत मतलब रिकॉर्ड बना दी है इनकी। और पहली बार जो इसका एशिया का आयोजन हुआ था तो वो उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। नेक्स्ट है अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का होस्ट कौन है? तो होस्ट था साउथ अफ्रीका, विजेता था भारत, किसको हराकर जीता था? तो इंग्लैंड को हराकर जीता था, यानी उपविजेता कौन है? इंग्लैंड है। नेक्स्ट महिला प्रीमियर लीग जो है उसका जो ये कितने नंबर, ये फर्स्ट था, पहला क्रम था इसका, इसमें पांच टीमों में भाग लिया था और इसमें जो विजेता था वो मुंबई बना था, कप्तान थे इसके हरमनप्रीत कौर। नेक्स्ट है आईपीएल जो कि सोलहवें नंबर का था, विजेता चेन्नई थी, कुल टीमों ने दस टीमों ने भाग लिया था। ऑरेंज कप जो मिला है वो शुभमन गिल को मिला, पर्पल कप सोम मोहम्मद शमी को मिला है। नेक्स्ट है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जो कि दूसरे नंबर का था और इसमें ऑस्ट्रेलिया विजेता बनी है और किसको, भारत को हराकर, यानी भारत इसमें वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में भारत उपविजेता है। चौथा क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो ओजोन दिवस का जो मनाते हैं वो 16 सितंबर को मनाते हैं और इस बार की थीम है ओजोन परत को ठीक करना। इसकी शुरुआत 16 सितंबर जो हुआ था, 16 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी को मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ था, वहाँ पे ये लाया गया था ओजोन परत के संरक्षण के लिए, तो उसी दिन से हम लोग ओजोन दिवस मनाते हैं। और इस चौरानवे में इसकी जो है घोषणा करी गई थी कि आपसे हम लोग 16 सितंबर को ओजोन दिवस मनाएंगे। तो जो 2023 में ओजोन दिवस मनाया गया है वो ट्वेंटी नाइन्थ नंबर का ओजोन क्रम है, ओजोन दिवस क्रम है ट्वेंटी नाइन्थ नंबर का।
अब हम लोग देख लेते हैं कि ओजोन परत है कहाँ पे। तो ये हमारा अर्थ है, पृथ्वी, ठीक है। इसके ऊपर कुछ परतें हैं, जैसे क्षोभ मंडल है ये, और फिर समताप मंडल है, फिर मध्य मंडल है और फिर बहिर्मंडल मंडल है ये। और ये जो क्षोभ मंडल और पृथ्वी के बीच में जो है, यहीं पे मानसूनी गतिविधियाँ होती हैं। और क्षोभ मंडल और समताप मंडल के बीच जो एरोप्लेन उड़ान करते हैं वो यहीं पे करते हैं और यहीं पे ही ओजोन परत ये पाई जाती है। ये क्या है, जो सूर्य की पराबैंगनी किरणें हैं उससे हमारी रक्षा करती है। इसके कारण स्किन कैंसर होता है। ओजोन को मापने की इकाई जो है वो डॉब्सन है। स्टॉकहोम सम्मेलन 1972 में स्वीडन में हुआ। क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सत्तानवे में जापान में हुआ। फर्स्ट पृथ्वी सम्मेलन जो है वो उन्नीस सौ बानवे रियो रियो में हुआ, जो कि ब्राज़ील में है, और इसमें जो रिपोर्ट लाई गई वो एजेंडा 21 थी। पेरिस समझौता और दो जिसमें कॉप 21 हुआ और इसे 2015 में हुआ। पांचवा क्वेश्चन है, पीएम मोदी जी ने पारंपरिक शिल्पकारों और कारीगरों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए कौन सी योजना प्रारंभ की है? तो इन्होंने विश्वकर्मा, पीएम विश्वकर्मा योजना प्रारंभ करी है। अभी 17 सितंबर को विश्वकर्मा जयंती थी, तो इनकी जयंती पे ही इन्होंने ये विश्वकर्मा योजना प्रारंभ करी है। किसके लिए है? तो ये जो शिल्पकार हैं और कारीगर हैं उनके लिए है। किस उद्देश्य से? तो इनको आर्थिक सहायता प्रदान करना है, ठीक है। इसमें क्या है, इसमें जो खर्चा है वो मात्र तेरह हज़ार करोड़ का है। सस्ता लोन देने में खर्च किया जाएगा, जो कि पाँच प्रतिशत ब्याज पे है। बजट 2023 में जो है वो पीएम प्रमाण योजना लाई गई, जो कि भूमि प्रदूषण रोकने से संबंधित है। मिष्टी योजना जो कि मैंग्रोव वनस्पति के लिए है। महिला सम्मान बचत पत्र जो कि दो लाख रुपए दो साल के लिए मिलेंगे, जो कि साढ़े सात परसेंट ब्याज दर पे मिलेंगे। आयकर से संबंधित था कि जो तीन लाख पहले था ढाई लाख पे कर मुक्त, अब है तीन लाख पे कर मुक्त। छठा क्वेश्चन है, प्रवर्तन निदेशालय का अंतरिम निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो ये राहुल नवीन जो हैं वो प्रवर्तन निदेशालय के अंतरिम निदेशक नियुक्त किए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सीबीआई और ईडी के निदेशक हैं, इनका कार्यकाल पाँच वर्ष ही रहेगा। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो ईडी के निदेशक हैं संजय कुमार, इनको 15 सितंबर 2023 को रात को 12 बजे के बाद निदेशक नहीं रहना है और इसके इनकी जगह पे इनको राहुल राहुल नवीन को बनाया गया। नेक्स्ट है ईडी। ईडी की फुल फॉर्म क्या है? इन्फॉर इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, ठीक है। इसकी स्थापना 1956 में हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। इसका काम है मनी लॉन्ड्रिंग को रोकना। नेक्स्ट है सीबीआई। सीबीआई को शक्ति कहाँ से मिलती है? तो ये दिल्ली पुलिस विशेष स्थापना एक्ट है 1946 का, वहाँ से इसको शक्ति मिलती है सीबीआई को। और इसके जो निदेशक हैं वो प्रवीण सूद हैं। इसके फर्स्ट निदेशक थे डीपी कोहली। सीवीसी इसकी स्थापना जो है, ये जो संथानम समिति थी उसके आधार पर हुई इसकी स्थापना। और कौन सा एक्ट था? तो 2003 का एक्ट था। इसके निदेशक हैं प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। सातवां क्वेश्चन है, भारत में कृषि सांख्यिकी के लिए कौन सा एकीकृत पोर्टल या ऐप लॉन्च किया गया है? तो भारत ने लॉन्च किया है, कृषि सांख्यिकी के लिए लॉन्च किया है। तो ये कौन सा पोर्टल है? UPAG पोर्टल है, जो कि एक एकीकृत पोर्टल है। लॉन्च करने वाले रमेश चंद्र हैं और जो कि एग्रीकल्चर से संबंधित है। इसमें क्या है, कम लागत पर बेहतर विश्लेषण करना इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट है सरपंच जो पोर्टल है वो असम में लाया गया है। सीयू चयन यूजीसी ने लॉन्च किया है और फास्टर सुप्रीम कोर्ट ने और ई समाधान यूजीसी ने यूनियन ग्रांट कमीशन ने लॉन्च किया है। आठवां क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना किसने प्रारंभ की है? तो ये ओडिशा के जो नवीन पटनायक हैं इन्होंने प्रारंभ करी है। पुष्टि योजना एक है संपूर्ण पुष्टि योजना और एक है पद पुष्टि योजना, ये भी ओडिशा में ही प्रारंभ हुई है। जो संपूर्ण पुष्टि योजना है वो पोषण से संबंधित है, महिलाओं का, लड़कियों का, किशोर लड़कियों का, ठीक है, इनका है। और जो पद पुष्टि योजना है वो आदिवासी के बच्चों के पोषण के लिए प्रारंभ करी गई है। नेक्स्ट है पोषण बजट जो है प्रारंभ करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो ओडिशा है। गारंटी बजट जो है प्रारंभ करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो कर्नाटक है। समिति सिफारिश कौन किस समिति सिफारिश पर जो रेल बजट है का विलय जो है आम बजट में किया गया था? तो ये जो विवेक देवराय समिति थी इसकी सिफारिश पे ही रेल बजट का विलय आम बजट में किया गया था। फिर इन दोनों को किस, इन दोनों को अलग किया गया, वो किस समिति की सिफारिश पे किया गया? तो एकवर्थ कमीशन था, उसके आधार पर किया गया। नेक्स्ट है नवा क्वेश्चन, आदि शंकराचार्य की 108 फीट ऊंची प्रतिमा स्टैचू ऑफ वन वेस्ट का लोकार्पण कहाँ किया गया है? तो ये मध्य प्रदेश का जो ओंकाश ओंकारेश्वर है वहाँ पे किया गया है, जो कि 108 फीट की है। ये है आदि शंकराचार्य 108 फीट की है। वन वेस्ट का मतलब है एकता की प्रतिमा, मतलब एकता का सूचक। नेक्स्ट है ओंकारेश्वर बांध किस नदी पर है? तो ये नर्मदा नदी पर है। स्टैचू ऑफ यूनिटी जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की है और गुजरात में है। Statue of peace Pali Rajasthan में है। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी हैदराबाद में जो संत रामानुजाचार्य की है। स्टैचू जो विश्वास स्वरूपम है वो राजस्थान के नाथ द्वारा राजसमंद में है, जो कि महादेव की प्रतिमा है। स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी कर्नाटक में नाथ प्रभु केम्पेगौड़ा की है। स्टैचू ऑफ नॉलेज भीमराव की है, जो कि लाटूर महाराष्ट्र में है।
दसवां क्वेश्चन क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने इंटरनेशनल कन्वेंशन और एक्सपो सेंटर यशोभूमि का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इन्होंने यशोभूमि का उद्घाटन नई दिल्ली द्वारका में किया है। द्वारका में एक स्थान है, नई दिल्ली मतलब नई दिल्ली में एक स्थान है द्वारका, वहाँ पे किया है। और अभी भारत मंडपम का भी उद्घाटन किया है, वो भी नई दिल्ली में किया है। वहाँ पे बाहर एक नटराज की मूर्ति है, ये आप देख सकते हैं यशोभूमि। नेक्स्ट है ग्यारहवां आज का आखिरी, नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक स्पर्धा में यूएसए की जो यू यूजीन डायमंड लीग है इसमें रजत पदक जीता है। नेक्स्ट है, कुछ पहले वाले क्वेश्चंस का रिवीजन कर लेते हैं। पहली ग्लोबल स्टॉकटेक रिपोर्ट जो है यूएन ट्रिपल सी ने लॉन्च की है। International organisation of legal metrology certificate जारी करने वाला तेरहवां देश जो है वो भारत बना है। सीमा पार भुगतान के लिए ब्रिक्स पे ए टू ए लॉन्च किया है किसने? यस बैंक और ब्रिस्क पे ने। किसके? ब्रिक्स पे ने लॉन्च किया है यस बैंक के सहयोग से। अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस पंद्रह सितंबर को मनाते हैं। Knight of the order of arts and letters पुरस्कार जो है वो राहुल मिश्रा को दिया गया है। अब हम लोग कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद देख लेते हैं जो कि एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आर्टिकल जो वन है यानी अनुच्छेद एक है वो राज्य और यूटी से संबंधित है। आर्टिकल फाइव टू इलेवन नागरिकता से संबंधित है। आर्टिकल फोर्टीन जो है वो विधि के समक्ष समानता से संबंधित है। आर्टिकल सेवनटीन अस्पृश्यता का अंत से संबंधित है। आर्टिकल एटीन उपाधियों के अंत से संबंधित है। आर्टिकल नाइनटीन वन ए विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता इसमें दिया गया है। ट्वेंटी वन में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता है। ट्वेंटी वन ए में शिक्षा का अधिकार दिया गया है। आर्टिकल ट्वेंटी फोर में जो है शोषण के विरुद्ध अधिकार दिया गया है। आर्टिकल ट्वेंटी फाइव में अंतःकरण की स्वतंत्रता है। थर्टी टू में संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है। थर्टी सेवन में डीपीएसपी अपरिवर्तनीय है, इसका दिया गया है उल्लेख। थर्टी एट में लोक कल्याणकारी राज्य की कल्पना की गई है। थर्टी नाइन ए में निःशुल्क विधिक सहायता, फोर्टी में ग्राम पंचायत का गठन, फोर्टी फोर में समान नागरिक संहिता जो कि बहुत ज़्यादा चर्चा में है, फोर्टी सेवन में पोषण से संबंधित प्रावधान है, फिफ्टी में कार्यपालिका और न्यायपालिका का पृथक्करण, फिफ्टी वन में अंतर्राष्ट्रीय शांति और फिफ्टी वन ए में मौलिक कर्तव्य दिए गए हैं। बावन में कि राष्ट्रपति, भारत का एक राष्ट्रपति होगा, कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में होगी जो कि तिरपन में दिया गया है। चौवन में उनके निर्वाचक मंडल में कौन कौन होगा, पचपन में उनकी निर्वाचक विधि क्या होगी, छप्पन में दिया गया कि उनका कार्यकाल कितना होगा जो कि पाँच वर्ष होगा। साठ में उनके शपथ संबंधी प्रावधान दिए गए हैं जो कि भारत के जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं सीजेआई वो दिलाते हैं। इकसठ में उनके महाभियोग संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। तिरसठ में उपराष्ट्रपति दिए गए हैं जो कि राज्यसभा के एक पदेन सभापति भी होंगे। और इकहत्तर में चुनाव विवाद जो कि जिसका निपटारा सुप्रीम कोर्ट करेगा। बहत्तर में समाधान की शक्ति दी गई है। छिहत्तर में महान्यायवादी का उल्लेख दिया गया है।
आर्टिकल 108 में संयुक्त बैठक का प्रावधान है। 110 110 में धन विधेयक है। 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण दिया गया है। 123 में राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति है। 124 में सुप्रीम कोर्ट है। एक सौ उनतीस में अभिलेख न्यायालय है सुप्रीम कोर्ट का। 143 में राष्ट्रपति जो है सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है और 148 में कैग के बारे में दिया गया है। एक सौ तिरपन में गवर्नर के बारे में दिया गया है। एक सौ इकसठ में क्षमादान संबंधी प्रावधान है। एक सौ पैंसठ में महाधिवक्ता के बारे में दिया गया है। 213 अध्यादेश जारी करने की शक्ति जो कि राज्यपाल की है। नेक्स्ट है 214, इसमें हाई कोर्ट से संबंधित है। 215 अभिलेख न्यायालय हाई कोर्ट का। 226 रिट जारी करने की शक्ति जो है हाई कोर्ट के पास। दो सौ उनतालीस ए के ए में दिल्ली से संबंधित प्रावधान है। दो सौ तैंतालीस और दो सौ तैंतालीस ए में स्थानीय स्वशासन जो कि ग्रामीण से संबंधित है। नेक्स्ट है दो सौ छियालीस ए में जीएसटी जो कि एक सौ एक संविधान संशोधन से जोड़ा गया। दो सौ तिरसठ में अंतर्राष्ट्रीय परिषद, दो सौ छाछठ में संचित निधि, दो सौ सड़सठ में आकस्मिक निधि, 280 में वित्त आयोग संबंधी प्रावधान है। 300 ए में संपत्ति का अधिकार है। 315 में यूपीएससी है। 324 में निर्वाचन आयोग संबंधी प्रावधान है। 338 में NCST national commission for schedule caste और 338 ए में NCST national commission for schedule tribe इनके बारे में दिया गया है। 343 में राजभाषा संबंधी प्रावधान है। तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल, तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन, 360 में वित्तीय आपातकाल, 368 में संविधान संशोधन के बारे में और 370 में जम्मू कश्मीर के बारे में दिया गया है। तो आज की क्लास हमारे यहीं पे समाप्त होती है। अगर क्लास अच्छी लगती है तो शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली क्लास में।